नमस्कार, मैं तेजस पूनिया, ReadTogether8 channel पर आपका स्वागत है। कविताओं के निजाम में ठिकाना तलाशती बूंद बूंद पानी। आज की समीक्षार्थ प्रति है बूंद बूंद पानी। इस काव्य संग्रह के लेखक हैं लेखक कवि अमित कुमार मल्ल। आंखें हैं, आवाज़ है, दिल है, दिमाग है। आंखें हैं, आवाज़ है, दिल है, दिमाग है, न जाने क्यों अब कुछ खटकता ही नहीं। तकरीबन साल भर हुआ इस किताब की समीक्षार्थ प्रति को प्राप्त हुए, अपनी व्यस्तताओं के बीच कुछ भी प्रतिक्रिया न दे पाया। कई बार ऐसा हुआ है किसी ने किताब भेजी और मैंने प्रतिक्रिया नहीं दी, या कभी जवाब दिया तो मैंने कहा नकारात्मक टिप्पणी झेल पाएंगे आप, तब मैं कुछ प्रतिक्रिया दे देता हूँ। खैर, आज की किताब है बूंद बूंद पानी। अब तकरीबन साल भर बाद ये किताब ख़त्म की है पढ़कर। कुल 136 पेज की इस किताब में इतने ही मुक्तक हैं, तो ज़रा देखें कैसी है यह किताब और कैसे हैं इसके मुक्तक। उससे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और इस वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट भी अवश्य करें। काव्य विधा के अंतर्गत मुक्तकों का अपना एक अलग स्थान है, जैसे लंबी कविता, प्रगीत, मुक्तक, प्रबंध काव्य आदि। लेकिन जब मुक्तक ही लिखे गए हैं तब इसे काव्य संग्रह क्यों कहा तथा लिखा जा रहा है? कम से कम मुक्तकों के लिए मुक्तक संग्रह ही लिखा जाना चाहिए। इस किताब के आरंभ में ही एक मुक्तक है, तहस नहस कर आंधियाँ मासूम बन गई, तहस नहस कर आंधियाँ मासूम बन गई, टूटे हुए शाख की उम्र हो चली थी। एक और मुक्तक देखें, कई सदियों का मसला है, कई सदियों का मसला है, पुरानी गिरहें जल्दी खुलती नहीं। अब देखा जाए तो है तो ये साधारण, लेकिन है गहन और गूढ़ अर्थ लिए हुए, जो रिश्तों के साथ साथ जिंदगी के अर्थ को भी व्याख्यायित करते हैं। कुछ तो ज़रूर था तेरे मेरे बीच, कुछ तो ज़रूर था तेरे मेरे बीच, तू मुस्कुराती रही मैं बेसुध होता गया। अब इस तरह के मुक्तक पढ़कर आप प्रेम में लबरेज उन युवाओं को सुना सकते हैं जिन पर से प्रेम का सुरूर या तो उतर गया है या अभी चढ़ना शुरू हुआ है। समझदार दुनिया में समझदारी भरी पड़ी है, समझदार दुनिया में समझदारी भरी पड़ी है, ना समझ प्यार पनाह ढूंढ रहा है। जैसे मुक्तक समझदार और ना समझ लोगों के बीच के अंतर को बयां करते हैं, तो इसी तरह गर शब्दों के चेहरे होते, गर शब्दों के चेहरे होते तो कोई किताब पूरी न होती। यह बतलाता और सिखलाता है कि ज़िंदगी में हर किसी के पास दो चेहरे हैं, हर कोई ज़रूरत पड़ने पर उनका इस्तेमाल कर लेता है।
जैसे राजेश खन्ना की फ़िल्म दाग में गाना आता है, एक चेहरे पे कई चेहरे लगा लेते हैं लोग, ठीक वैसे ही कुछ असल दुनिया में भी होता है। ज़माना मुझे काबिल बनाने के लिए तराशता रहा, ज़माना मुझे काबिल बनाने के लिए तराशता रहा, उम्र बीत गई, झूठ को सच बनाना नहीं आया। यह मुक्तक तो न जाने कितनों के ही करीब का है। ऐसे लोग जिन्हें सिर्फ़ सच से मतलब है, जिन्हें झूठ को सच में बदलना या गढ़ना नहीं आता, उन लोगों को ज़माना तराशता है झूठ के पुलिंदे गढ़ने के लिए, उन्हें तैयार करता है उस झूठी तमन्नाओं के महलों के खोखले कंगूरे खड़े करने के लिए। वैसे राजेश जोशी ने एक कविता लिखी थी, मारे जाएँगे। यह मुक्तक पढ़ उसकी याद आ जाए तो स्वाभाविक है, क्योंकि उसमें भी आता है, जो सच सच बोलेंगे मारे जाएँगे। बादलों को नज़दीक से जानने की चाहत में, बादलों को नज़दीक से जानने की चाहत में पता ही नहीं चला कब ज़मीन से पैर उखड़े। यह मुक्तक बतलाता है कि हम भले बादलों को ही नहीं, आसमानों की अनंत ऊंचाइयों तक चले जाएँ, उन्हें करीब से जानें, लेकिन हमें अपनी ज़मीन नहीं छोड़नी चाहिए। ज़िंदगी से प्रेम, प्रेम से विद्रोह, विद्रोह से आरोप प्रत्यारोप और फिर खुद को साबित करने वाली यात्रा तथा इसके बाद खुद को बेकसूर बताकर दूसरों को समझाने एवं खुद का कसूर पूछते हुए स्वयं को किताबों या कहें सकारात्मक दिशा में मोड़ने के अंदाज में मुक्तक लिखे गए प्रतीत होते हैं। लेकिन ऐसे ही कुछ अच्छे मुक्तकों के अलावा कुछ एक टूटी तमन्नाओं को लिए हुए मुक्तक भी इसमें शामिल है, जो किताब के साथ साथ लेखन की तमन्नाओं के बाँध की धारा में भी रोड़े बनते हैं। काश कि इन्हें चुनकर अलग कर लिया जाता तो यह मुक्तकों की धारा अबाध गति से बहती नजर आती और ये मुक्तक फूलों का एक गुलदस्ता बन जाते, जिनकी महक चहुं ओर दिग दिगंत तक खुशबू फैलाती। दरअसल हिंदी साहित्य के आचार्य रामचंद्र शुक्ल कविवर बिहारी के संबंध में लिखते हैं, मुक्तक में प्रबंध के समान रस की धारा नहीं रहती, जिसमें कथा प्रसंग में अपने को भूला हुआ पाठक मगन हो जाता है। इसमें रस के ऐसे छींटे पड़ते हैं जिनसे हृदय कलिका थोड़ी देर के लिए खिल उठती है। यदि प्रबंध काव्य एक विस्तृत वनस्थली है तो मुक्तक एक चुना हुआ गुलदस्ता है। तो यह बात हमेशा लेखकों को ध्यान रखनी होगी कि वे काव्य की किसी भी विधा में लिखते हुए अपने इन फूलों के गुलदस्तों की खुशबू कहाँ तक फैलाना चाहते हैं। लेखक अमित कुमार मल्ल के इस साहित्यिक गुलदस्ते में कुछ मुरझाए हुए फूल रूपी खुशबू से हीन मुक्तक भी हैं। यही वजह है कि इनका एक मुक्तक इस बात को भी सार्थक कर जाता है। उदासी वक्त बताकर नहीं आती, उदासी वक्त बताकर नहीं आती, दर्दीले यादों के साथ कसैलापन आता ही है।
ये मुक्तक भी उन यादों के कसैलेपन का कसैला रस आपकी साहित्यिक जीभ पर छोड़ जाते हैं। साथ इस ही इस काव्य संग्रह के शीर्षक से जुड़ा हुआ कोई मुक्तक आपको इस किताब में नज़र नहीं आएगा। मसलन जैसे राजनीति में बयान आते हैं, बूंद बूंद को तरसेगा पड़ोसी मुल्क, बावजूद इसके वहाँ कोई कमी नहीं होती, वैसा ही इस किताब के साथ है कि इसमें जो साहित्य का बूंद बूंद पानी मिला हुआ है मुक्तकों के रूप में, वह उस शीर्षक वाले मुर्तक मुक्तक की कमी को ज़्यादा खलने नहीं देता। लेखक राज्य कर्मचारी साहित्य संस्थान उत्तर प्रदेश द्वारा काव्य संग्रह फिर के लिए डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन पुरस्कार 2017 से सम्मानित है, जो साल 2016 में छपा था। काव्य संग्रह लिखा नहीं एक शब्द अंग्रेजी में अनुदित भी हुआ है, जो साल 2002 में प्रकाशित हुआ था। इसके अलावा लोक कथा संग्रह काका के किस्से साल 2002 में आया। इसके अलावा आकाशवाणी लखनऊ से काव्य पाठ भी प्रसारित हुआ है। इनके एक मुक्तक के साथ आपको छोड़े जाता हूँ, फिर कभी मुलाकात के भरोसे के साथ। सिर्फ जीना ही ज़िंदगी नहीं है, सिर्फ जीना ही ज़िंदगी नहीं है, वजह कुछ हो तो लगे ज़िंदगी ज़िंदाबाद है। आपका धन्यवाद और इस चैनल को पुनः सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।